गुड इवनिंग दोस्तों एनसीईआरटी की सीरीज़ में हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास एट की हिस्ट्री। अब तक हम लोग चैप्टर नंबर एट रीड कर चुके हैं और ये सेकंड पार्ट है जिसमें चैप्टर नंबर नाइन है। हाँ पहले जो बुक थी उसमें वहाँ तक लिखा था चैप्टर नंबर सिक्स और सेकंड जो बुक में है चैप्टर नंबर सिक्स को सेवन कर दिया गया, उसके बाद एट और ये आपका चैप्टर नंबर नाइन। तो उससे कोई हमको इफेक्ट नहीं पड़ेगा, हम लोगों को तो सिर्फ क्या करना है, अपने जो नोट्स हैं उसको रेडी करना है। आई होप आप पेन पेंसिल लेके बैठ गए होंगे। आज मेरे पास पेंसिल नहीं है मेरी जिससे मैं मार्क कर सकूं, तो आप क्या करोगे कि जहाँ भी अगर बोला जाएगा नोट डाउन करना है तो नोट डाउन आप कर लोगे, क्योंकि ये जो चैप्टर है बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो आप ध्यान से सुनिए और करिए। स्टार्ट करें? ओके। क्या आपने कभी सोचा है कि 200 साल पहले बच्चों की ज़िंदगी कैसी रही होगी? आजकल मध्यम वर्गीय परिवारों की ज़्यादातर लड़कियां स्कूल जाती हैं और उनमें से बहुत सारी लड़कों के साथ पढ़ती हैं। बड़ी होने पर उनमें बहुत सारी लड़कियां कॉलेज और विश्वविद्यालयों में जाती हैं और विभिन्न प्रकार की नौकरियां करती हैं। कानूनन शादी के लिए उनका बालिग होना ज़रूरी है और कानून के अनुसार वे किसी भी जाति व समुदाय के व्यक्ति से शादी कर सकती हैं। यहाँ तक कि विधवाएं भी दोबारा विवाह कर सकती हैं। पुरुषों की तरह महिलाएं वोट डाल सकती हैं और चुनाव लड़ सकती हैं। बेशक सभी महिलाएं इन अधिकारों का उपभोग नहीं कर पाती। गरीबों को शिक्षा के मौके मुश्किल से मिलते हैं, कम मिलते हैं या मिल ही नहीं पाते। बहुत सारे परिवारों में लड़कियां अपनी इच्छा अनुसार पति भी <coughs> नहीं चुन सकती। 200 साल पहले हालात बहुत भिन्न थे। ज़्यादातर बच्चों की शादी बहुत कम उम्र में ही कर दी जाती थी। हिंदू व मुसलमान दोनों धर्मों के पुरुष एक से ज़्यादा पत्नियां रख सकते थे। देश के कुछ भागों में विधवाओं से ये उम्मीद की जाती थी कि वे अपने पति की चिता के साथ ही जिंदा जल जाएं, जैसा कि इस पिक्चर में आपको दिखाई दे रहा है। इस तरह स्वेच्छा या ज़बरदस्ती से मार दी गई महिलाओं को सती कहकर महिमा मंडित किया जाता था। सती का अर्थ था सदाचारी महिला। ठीक है, अगर आप नहीं जलोगे अपने पति के साथ में अग्नि में तो आपको ज़बरदस्ती जलाया जाएगा। तो आप जब आपका पति हो जाए मृत्यु को प्राप्त तो आपको भी उसके साथ में जलना, ऐसा पहले होता था।
संपत्ति पर भी महिलाओं के अधिकार बहुत सीमित थे। शिक्षा तक महिलाओं की प्राय कोई पहुँच नहीं थी। देश के बहुत सारे भागों में लोगों का विश्वास था कि अगर औरतें पढ़ी लिखी होंगी तो वे जल्दी ही विधवा हो जाएँगी, ऐसा लोग मानते थे। समाज में सिर्फ़ स्त्रियों और पुरुषों के बीच ही फ़र्क नहीं था, ज़्यादातर इलाकों में लोग जातियों में भी बटे हुए थे। ब्राह्मण और क्षत्रिय खुद को ऊँची जाति का मानते थे। इसके बाद व्यापार और महाजनी आदि से जुड़ी जातियाँ, जिन्हें प्राय वैश्य कहा जाता था, उनका स्थान आता था। फिर काश्तार, बुनकर व कुम्हार जैसे दस्तकार आते थे, जिन्हें शूद्र कहा जाता था। इस श्रेणी क्रम में सबसे निचले पायदान पर ऐसी जातियाँ थी जो गाँव को साफ़ सुथरा रखती थी या ऐसे काम धंधे करती थी जिन्हें ऊँची जातियों के लोग दूषित कार्य मानते थे। यानी ऐसे काम की, ऐसे काम जिनकी वजह से उनकी जाति भ्रष्ट हो जाती थी। ऊँची जातियाँ निचले पायदान पर खड़ी इन जातियों लोगों को अछूत मानती थी। इन लोगों को मंदिरों में प्रवेश करने, स्वर्ण जातियों के इस्तेमाल वाले कुओं से पानी निकालने या ऊँची जातियों के आधिपत्य वाले घाट घाटों पर उनके तालाबों पर नहाने की छूट नहीं थी। उन्हें निम्न दर्जे का मनुष्य माना जाता था जो शूद्र जाति के होते थे। उन्नीसवीं और बीसवीं सदी के दौरान इनमें से बहुत सारे कायदे, कानून और नज़रिए धीरे धीरे बदलते गए। चलिए देखते हैं ऐसा कैसे हुआ। परिवर्तन की दिशा में उठते कदम। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत से ही हमें सामाजिक रीति रिवाजों और मूल मान्यताओं से संबंधित बहस मुबाहिसे और चर्चाओं का स्वरूप बदलता दिखाई दिया। इसकी एक अहम वजह ये थी कि संचार के नए तरीके विकसित हो रहे थे। पहली बार किताबें, अखबार, पत्रिकाएँ, पर्चे और पुस्तिकाएँ छप रही थी। ये चीज़ें न केवल पुराने साधनों के मुकाबले सस्ती थी, बल्कि उन पांडुलिपियों के मुकाबले ज़्यादा लोगों की पहुँच में थी, जिनके बारे में हम लोग क्लास सेवन में पढ़ चुके हैं। लिहाजा आम लोग भी उन चीज़ों को पढ़ सकते थे। उनमें बहुत सारे लोग अपनी भाषाओं में लिख सकते थे और अपने विचार व्यक्त कर सकते थे। नए शहरों में तमाम तरीके के सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और धार्मिक मुद्दों पर पुरुष और कभी-कभी महिलाओं के बीच चर्चा होती थी। ये चर्चाएँ आम जनता तक पहुँच सकती थी और सामाजिक परिवर्तन के आंदोलनों से जुड़ी होती थी।
अक्सर, सॉरी, इस तरह की बहसें अक्सर भारतीय सुधार, सुधारकों और सुधार संगठनों की तरफ़ से शुरू होती थी। अब नोट करिए आप, ठीक है। राजा राम मोहन राय सत्रह सौ बहत्तर से लेकर अठारह सौ तैंतीस, इसको नोट करते जाइए। इसी तरह के एक सुधारक थे। उन्होंने कलकत्ता में ब्रह्म समाज सभा के नाम से एक सुधारवादी संगठन बनाया, जिसे बाद में ब्रह्मो समाज के नाम से जाना गया, यानी जिसे लोग ब्रह्म समाज कहते हैं। राजा राम मोहन राय, कलकत्ता। याद रखिएगा इसको, लिख, लिखते रहिए। राम मोहन राय जैसे लोगों को सुधारक इसलिए कहा जाता है क्योंकि वे मानते थे कि समाज में परिवर्तन लाना और अन्यायपूर्ण तौर तरीकों से छुटकारा पाना जरूरी है। उनका विचार था कि इस तरह के परिवर्तन लाने के लिए लोगों को इस बात के लिए प्रेरित किया जाना चाहिए कि वे पुराने व्यवहार को छोड़कर जीवन का नया ढंग अपनाने के लिए तैयार हों। ये राजा राम मोहन राय जी का पिक्चर है। राम मोहन राय देश में पश्चिमी शिक्षा का प्रसार करने और महिलाओं के लिए ज़्यादा स्वतंत्रता व समानता के पक्षधर थे। उन्होंने इस बारे में लिखा है कि किस तरह महिलाओं को जबरन घरेलू कामों से बाँध कर रखा जाता था। उनकी दुनिया घर और रसोई तक ही सीमित कर दी जाती थी और उन्हें बाहर जाकर पढ़ने लिखने की इजाज़त नहीं दी जाती थी। फिर आया विधवाओं की ज़िंदगी में बदलाव लाने की कोशिश। राम मोहन राय ने राम मोहन राय इस बात से काफ़ी दुखी थे कि विधवा औरतों को अपनी भारी अपनी ज़िंदगी में भारी कष्टों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि जब पुराने ज़माने में जब औरतें विधवाएँ हो जाती थी तो उनके साथ ना बहुत ज़्यादा मतलब भेदभाव किया जाता था। ठीक है, उनको कुछ खाने नहीं देना अच्छे से, उनको पहनने नहीं देना अच्छे से। कई कई जगह तो ये था कि जो सिर के बाल ही मुंडवा दिए जाते थे। ठीक है अच्छा अगर उनके कुछ खा, किसी चीज़ की इच्छा हो तो वो अपनी इच्छाएँ दबा के रख लेती थी। मतलब जो ज़िंदगी थी विधवाओं की वो ज़्यादा अच्छी नहीं थी। तो मोहन राय जी ने इसे करीब से देखा और वो बहुत दुखी थे। इसी बात को ध्यान में रखते हुए उन्होंने सती प्रथा के खिलाफ मुहिम छेड़ी थी। ठीक है, सती प्रथा जब जला दिया जाता है औरत को, जब उसके पिता की मृत्यु, सॉरी, उसके पति की मृत्यु हो जाती है, उसके साथ ही इसको भी हमने जस्ट पढ़ा।
राम मोहन राय संस्कृत, फारसी तथा अन्य कई भारतीय एवं यूरोपीय भाषाओं के अच्छे ज्ञाता थे। उन्होंने अपने लेखन के ज़रिए ये सिद्ध करने का प्रयास किया कि प्राचीन ग्रंथों में विधवाओं को जलाने की अनुमति कहीं नहीं दी गई। इसको बेटा राइट कर लो कि किसने ये सिद्ध किया कि प्राचीन ग्रंथों में विधवाओं को जलाने की अनुमति कहीं नहीं दी गई, तो ये राजा राम मोहन राय ने। ठीक है, तो ये जो ये अभी जो हम लोग पढ़ रहे हैं इससे बहुत सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं। उन्नीसवीं सदी के आरंभ तक बहुत सारे अंग्रेज़ अफसर भी भारतीय परंपराओं और रीति रिवाजों की आलोचना करने लगे थे। वे राम मोहन राय के विचारों को सही मानते थे, क्योंकि उनकी एक विद्वान व्यक्ति के रूप में प्रतिष्ठा थी। फलस्वरूप अठारह में सती प्रथा पर पाबंदी लगा दी गई। इसको नोट कर लेंगे डेट की सती प्रथा पर पाबंदी कब लगा दी गई, अठारह में। राम मोहन राय के इस अभियान के लिए जो रणनीति अपनाई उसे बाद के सुधारकों ने भी अपनाया। जब भी वे किसी हानिकारक प्रथा को चुनौती देना चाहते थे तो अक्सर प्राचीन धार्मिक ग्रंथों से ऐसे श्लोक या वाक्य ढूँढने का प्रयास करते थे जो उनकी सोच का समर्थन करता हो। इसके बाद वे दलीलें देते थे कि संबंधित वर्तमान रीति रिवाज प्रारंभिक परंपरा के खिलाफ है। हाँ, होता भी था ऐसा। अब ये देखिए, ये एक पिक्चर दिखाई दे रहा है आपको, इसमें क्या हो रहा है इसको देख लेते हैं। कुंडों पर झूलने का त्यौहार। अभी कुंडे क्या हैं इसको देख लेते हैं। इस लोकप्रिय त्यौहार में भक्त पारंपरिक अनुष्ठानों के तहत अजीब तरह से कष्ट सहने का अभ्यास करते हैं। वे अपनी खाल में कुंडा भेद कर एक झूले पर लटक जाते हैं। देखा होगा, अपनी चमड़ी में से घुसा लेते हैं अंदर ऐसे और फिर लटक जाते हैं। उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में जब यूरोपीय अफसरों ने भारतीय रीति रिवाजों और अनुष्ठानों को बर्बर कहकर उनकी आलोचना शुरू कर दी तो इस त्यौहार की खास तौर पर आलोचना की गई थी कि शरीर को, अपने शरीर को कष्ट दे रहा है, ऐसा कहाँ लिखा है। ये हम लोग हमको पढ़ना जरूरी है। पहले हम उन्हें लकड़ियों में बाँध देते हैं, लकड़ियों में, ठीक है, देख करिएगा। राम मोहन राय ने अपने विचारों का प्रसार करने के लिए बहुत सारे पर्चे लिखे थे। उनमें से कुछ पर्चे किसी खास रिवाज के समर्थक और आलोचक के बीच में बहस के रूप में लिखे गए थे। सती प्रथा के बारे में इसी तरह का एक उदाहरण देखने को मिलता है। सबसे पहले हमारा सती समर्थक। औरतें कुदरती तौर पर कम समझदार, बिना दृढ़ संकल्प वाली, भरोसे के योग्य नहीं होती। उनमें से बहुत सारी खुद ही अपने पति की मृत्यु के बाद उनके साथ जाने की कामना करने लगती है, परंतु वे कहीं धधकती आग से भाग न निकले, इसलिए पहले हम उन्हें चिता की लकड़ियों में कसकर बाँध देते हैं। ओहो, अब सती विरोधी, आप लोगों ने महिलाओं को अपनी स्वाभाविक क्षमता का प्रदर्शन करने का मौका ही कब दिया? फिर भला तुम ये कैसे कह सकते हो कि उनमें समझ नहीं होती? अगर ज्ञान और शिक्षा के बाद भी कोई व्यक्ति न समझ सकता हो या पढ़ाई गई चीज़ों को ग्रहण न कर पाए तो उसे हम अक्षम मान सकते हैं, परंतु अगर तुम औरतों को पढ़ने का मौका ही न दोगे तो तुम उन्हें कमतर कैसे समझ सकते हो? ये जो पॉइंट है, ये किसने कहा था? राजा राम मोहन राय ने। ये याद लिख देख लीजिए आप, क्योंकि ये आ सकता है। ठीक है? अब हमारे दयानंद सरस्वती जिनका फ़ोटो आप देख रहे हैं। उदाहरण के लिए प्रसिद्ध सुधारक ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने भी विधवा विवाह के पक्ष में प्राचीन ग्रंथों का ही हवाला दिया था। अंग्रेज़ सरकार ने उनका ये सुझाव मान लिया और अठारह सौ छप्पन में विधवा विवाह के पक्ष में कानून पारित कर दिया गया। बेटा ये भी नोट कर लेना है आपको, ठीक है। विधवा विवाह कानून कब पारित हुआ? अठारह सौ छप्पन में। जो विधवाओं के विवाह का विरोध करते थे उन्हें विद्या, उन्होंने विद्यासागर का भी विरोध किया और यहाँ तक कि उनका बहिष्कार कर दिया। कोई बात नहीं। उन्नीसवीं सदी के उत्तरार्ध तक विधवा विवाह के पक्ष में चलाया जा रहा आंदोलन देश के अन्य भागों में भी फैल गया। मद्रास प्रेसिडेंसी के तेलुगु भाषी इलाकों में वीरेशलिंगम पंतुलु ने विधवा विवाह के समर्थन में एक संगठन बनाया। इसको भी बेटा नोट डाउन कर लो आप, आज मेरी पेंसिल नहीं मिल रही है, ठीक है, तो इसको भी आप नोट डाउन कर लेंगे। लगभग उसी समय मुंबई में युवा बुद्धिजीवियों और सुधारकों ने भी विधवा विवाह के प्रचार प्रसार का संकल्प लिया। उत्तर में आर्य समाज की स्थापना करने वाले स्वामी दयानंद सरस्वती ने भी विधवा विवाह का समर्थन किया। इसके बावजूद विवाह करने वाली विधवा महिलाओं की संख्या काफी कम थी। विवाह करने वाली विधवाओं को समाज में आसानी से स्वीकार नहीं किया गया। इस तरह रूढ़िवादी तबके से इस कानून का विरोध वो लोग करते रहे। लड़कियाँ स्कूल जाने लगी। ठीक है, हमारे देश में बहुत सारे समाज सुधारक हुए जिनके नाम आप याद रखेंगे और उन्होंने क्या किया कि वो डेट भी आप याद रखेंगे, उसको आप लिख लीजिए। लड़कियाँ स्कूल जाने लगी। बहुत सारे सुधारकों को लगता था कि महिलाओं की दशा सुधारने के लिए लड़कियों को शिक्षित करना जरूरी है। कलकत्ता में विद्यासागर और मुंबई में बहुत सारे अन्य सुधारकों ने लड़कियों के लिए स्कूल खोले। उन्नीसवीं सदी के मध्य में जब इस तरह के प्रारंभिक स्कूल खुले तो बहुत सारे लोग उनसे डरते थे। लोगों को भय था, ये भी जरा नोट कर लीजिए, तो ये रीजन असर्शन में आ सकता है। लोगों को भय था कि स्कूल वाले लड़कियों को घर से निकाल निकाल कर निकाल ले जाएँगे और उन्हें घरेलू कामकाज नहीं करने देंगे। स्कूल जाने के लिए लड़कियों को सार्वजनिक स्थानों से गुजर कर जाना पड़ता था। बहुत सारे लोगों को लगता था इससे लड़कियाँ बिगड़ जाएँगी। उनकी मान्यता थी कि लड़कियों को सार्वजनिक स्थानों से दूर रखना चाहिए। फलस्वरूप उन्नीसवीं सदी में पढ़ने लिखने वाली ज़्यादातर महिलाओं को उनके उदार विचारे वाले पिता या पति की देखरेख में घर पे ही पढ़ाया जाता था। ये अंडरलाइन आप कर लेंगे।
कई महिलाओं ने बिना किसी की मदद लिए खुद ही पढ़ना लिखना सीखा, जिसके बारे में हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। ठीक है, अभी थोड़ा और डिटेल में पढ़ेंगे। क्या आपको याद है पिछले साल सामाजिक और राजनीतिक जीवन पुस्तक में आपने राज सुंदरी देवी के बारे में क्या पढ़ा था? वो ऐसी महिला थी जिन्होंने रात में दिए की टिमटिमाती लौ में चोरी छिपे ही पढ़ना लिखना सीखा था। उन्नीसवीं सदी के आखिर आखिरी हिस्से में आर्य समाज द्वारा पंजाब और ज्योति, ज्योतिराव फूले द्वारा महाराष्ट्र में लड़कियों के लिए स्कूल खोले गए। इसको आप नोट करेंगे और अभी ये पिक्चर दिखाई दे रहा है, इसके बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। पहले एक लाइन पढ़ लें यहाँ पे, फिर उधर पढ़ते हैं। उत्तर भारत के कुलीन मुस्लिम परिवारों की महिलाएँ अरबी में कुरान शरीफ पढ़ना सीखने लगी। उन्हें घर पर ही पढ़ाने के लिए शिक्षिकाएँ रखी जाती थी। इस स्थिति को देखते हुए, अब देखिए ये वाला भी है ना, नोट करना है आपको। इसी स्थिति को देखते हुए मुमताज़ अली जैसे कुछ सुधारकों ने कुरान शरीफ की आयतों का हवाला देकर कहा कि महिलाओं को भी शिक्षा का अधिकार मिलना चाहिए। 19वीं सदी के आखिर से ही उर्दू में उपन्यासों का सिलसिला शुरू हो गया। इन उपन्यासों में महिलाओं को इस बात के लिए प्रोत्साहित किया जाता था कि वे धर्म और घरेलू साज संवार के बारे में पढ़े। ठीक है, पहले ये पिक्चर देख लेते हैं। ये पिक्चर आपका हिंदू महाविद्यालय की छात्राएँ 1875, ये छात्राएँ हैं। देखिए ड्रेसअप कितना अच्छा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है, सबका डिफरेंट डिफरेंट बहुत अच्छा। उन्नीसवीं शताब्दी में जब लड़कियों के लिए स्कूल खोले गए तो आमतौर पर माना जाता था कि लड़कियों की पढ़ाई लिखाई लड़कों की पढ़ाई लिखाई से कम सख्त होनी चाहिए। अच्छा, हिंदू महिला विद्यालय में ऐसे शुरुआती संस्थानों में से एक था जहाँ वही शिक्षा दी जाती थी जो उस समय लड़कों को दी जाती थी, कुछ अलग से नहीं दी जाती थी। महिलाओं के बारे में महिलाएँ लिखने लगी। बीसवीं सदी की शुरुआत में से ही बहुत सारी मुस्लिम महिलाओं ने महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए अहम भूमिका अदा की। जैसे भोपाल की बेगमों ने अलीगढ़ में लड़कियों के लिए प्राथमिक स्कूल खोले। बेगम रुकैया सखावत हुसैन भी इस दौर की एक प्रभावशाली महिला थी जिन्होंने कलकत्ता और पटना में मुस्लिम लड़कियों के लिए स्कूल खोले। वह रूढ़िवादी विचारकों की कटु आलोचक थी और उनका मानना था कि प्रत्येक धर्म के धार्मिक नेताओं ने औरतों को निचले दर्जे में रखा है। 1880 के दशक तक आते आते भारतीय महिलाएँ विश्वविद्यालयों में प्रवेश लेने लगी थी। उनमें से कुछ चिकित्सक, कुछ शिक्षाएँ, शिक्षिका बन गई। बहुत सारी महिलाएँ लिखने लगी और उन्होंने समाज में महिलाओं की स्थिति पर अपने आलोचनात्मक विचार प्रकाशित किए। पूना में अपने घर पर ही रहकर प्राप्त करने वाली बाई तारा शिंदे, बेटा इसको नोट कर लो, ताराबाई शिंदे की कौन सी बुक है? स्त्री पुरुष तुलना, ठीक है।
स्त्री पुरुष तुलना नाम से किताब प्रकाशित की, जिसमें उसने पुरुषों और महिलाओं के बीच मौजूदगी सामाजिक फर्कों की आलोचना की है। ठीक है, अगर ये भी हो सकता है कि ताराबाई शिंदे ने स्त्री पुरुष तुलना में किस चीज़ की आलोचना की है, ठीक है, ये भी हो सकता है क्वेश्चन, या किसने लिखी ये भी हो सकता है क्वेश्चन, या ये भी हो सकता है कि स्त्री पुरुष तुलना के जो राइटर हैं वो कौन है, ये भी क्वेश्चन हो सकता है। तो इन्होंने जो लिखा था, ये एक पिंक कलर से जो लिखा है, इसको अभी हम लोग पढ़ लेंगे। चलिए पहले तो वही यही पढ़ लेते हैं, क्योंकि उसके बाद ही आगे का। जब औरत का पति मर जाता है, ये ताराबाई शिंदे ने अपनी पुस्तक स्त्री पुरुष तुलना में लिखा। ठीक है, देखते हैं उन्होंने क्या लिखा। क्या औरतों को अपनी ज़िंदगी उतनी ही प्यारी नहीं होती जितनी कि तुम्हें तुम्हारी ज़िंदगी प्यारी है? ये तो कुछ ऐसी बात हो गई मानो महिलाएँ पुरुषों से बिल्कुल अलग चीज़ों से बनी हो, मानो वे धूल या चट्टानों या जंग लगे लोहे से बनी हो, और तुम और तुम्हारी ज़िंदगी शुद्ध सोने की बनी हो। तुम मुझसे पूछते हो कि मेरा मतलब क्या है? मेरा मतलब यही है कि जब औरत का पति मर जाता है तो उसका क्या हर्ष होता है? नाई आता है और उसके लहराते बाल साफ कर देता है, सिर्फ इसलिए कि तुम्हारी आंखों को ठंडक पड़ जाए। उस शादी ब्याह आवभगत और उन शुभ अवसरों से बहिष्कृत कर दिया जाता है जहां विवाहित महिलाएं जाती है। और भला इन पाबंदियों की वजह क्या है? क्योंकि उसका पति मर चुका है, वह अभागिन है, दुर्भाग्य उसके माथे पर खुदा हुआ है, उसका चेहरा भी नहीं देखा जाता, यह अशुभ होता है। ये सब किसने लिखा? ताराबाई शिंदे ने अपनी पुस्तक में। ठीक है, अब आते हैं हम पंडिता रमाबाई पे। ये बेटा बुक्स के जो नेम है उसको याद कर लेंगे, उनके राइटर आप याद कर लेंगे और उनका ईयर भी याद करेंगे। संस्कृत के महान विद्वान पंडिता रमाबाई का मानना था कि हिंदू धर्म में हिंदू धर्म महिलाओं का दमन करता है। उन्होंने ऊंची जातियों की हिंदू महिलाओं की दुर्दशा पर भी किताब लिखी। उन्होंने पूना में एक विधवा गृह की स्थापना की, जहां ससुराल वालों के हाथों से अत्याचार झेल रही महिलाओं को पनाह दी जाती थी। ये चीज़ें आपको नोट करने की हैं। और महिला को ऐसी चीज़ें सिखाई जाती थी जिनके सहारे वे अपनी रोजी रोटी चला सके। जाहिर है इन सब बातों से रूढ़िवादी खेमे के लोग काफ़ी आग बबूला हुए। होना ही था, उनकी चली नहीं रही थी। ठीक है, जितनी औरतें सब आगे बढ़ रही थी। उदाहरण के बहुत सारे हिंदू राष्ट्रवादी को लगने लगा कि हिंदू महिलाएं पश्चिम के तौर तरीके अपना रही हैं, जिससे हिंदू संस्कृति भ्रष्ट होगी और पारिवारिक संस्कार नष्ट हो जाएंगे। रूढ़िवादी मुसलमान भी इन बदलावों के नतीजे को लेकर चिंतित थे, यानी हिंदू मुस्लिम दोनों ही टेंशन में थे।
जैसा कि आप देख सकते हैं कि 19वीं सदी के आखिर तक खुद महिलाएँ भी सुधारों सुधारों के लिए बढ़ चढ़कर प्रयास करने लगी। उन्होंने किताबें लिखी, पत्रिकाएँ निकाली, स्कूल और प्रशिक्षण केंद्र खोले और महिलाओं को संगठित किया। बीसवीं सदी की शुरुआत से महिलाओं को मताधिकार, बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएँ और शिक्षा के अधिकार के बारे में कानून बनवाने के लिए राजनीतिक दबाव समूह बनाने लगी। उनमें से कुछ महिलाओं ने 1920 के दशक के बाद विभिन्न प्रकार के राष्ट्रवादी समाजवादी आंदोलनों में भी हिस्सा लिया। बीसवीं शताब्दी में जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जैसे नेताओं ने महिलाओं के लिए और अधिक स्वतंत्रता समानता की मांगों के समर्थन किया। राष्ट्रीय नेताओं ने आश्वासन दिया कि स्वतंत्रता मिलने पर सभी पुरुषों और महिलाओं को वोट डालने का अधिकार दिया जाएगा। पहले सिर्फ़ जो थे ना, पुरुष ही वोट डालते थे, महिलाएँ नहीं डालती थी। परंतु उनका आह्वान था कि जब तक स्वतंत्रता नहीं मिल जाती, तब तक महिलाओं को अंग्रेज़ी राज विरोधी संघर्ष में ही ज़ोर लगाना होगा कि पहले हम लोग छुटकारा तो पा लें। ये बेटा बहुत अच्छे से इसको नोट कर लीजिएगा आप। ये क्वेश्चन आता ही आता है इसमें से। बाल विवाह के विरुद्ध कानून। ये पिक्चर देखिए, दिखाई दे रहा है ना कितनी छोटी लड़की है। आठ साल की दुल्हन, देखिए चित्र में इसमें दिख रहा है। चलिए, ये जरा नोट कर लेंगे कि किस दिन क्या हुआ था, कौन से ईयर को। महिला महिला संगठनों के विकास तथा इन मुद्दों पर हो रहे लेखन की वजह से सुधारों के पक्ष में आवाज़ और मज़बूत हुई। लोग बाल विवाह जैसी स्थापित परंपराओं को चुनौती देने लगे। केंद्रीय विधानसभा में बहुत सारे सांसद थे जिन्होंने बाल विवाह पर पाबंदी हेतु कानून बनाने के लिए संघर्ष किया। उन्नीस सौ उनतीस में बाल विवाह निषेध अधिनियम पारित किया गया। इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। बाल विवाह निषेध अधिनियम, ये एक्ट कब हुआ? उन्नीस सौ उनतीस में। इस कानून के बारे में वैसी कड़वी बहस और संघर्ष नहीं हुए जैसे पुराने सुधारवादी कानूनों के बारे में हुए थे। इस कानून के अनुसार 18 से कम उम्र के लड़के और 16 से कम उम्र की लड़की की शादी नहीं की जा सकती और बाद में जो ये है लड़के की उम्र 21 और लड़की की उम्र 18 साल कर दी गई। ये क्वेश्चन आया था और आ भी सकता है, ठीक है। अब है जाति और समाज सुधार। इसका बेटा एक एक जो पॉइंट है ना सब नोट करने वाला है, बहुत क्वेश्चन बनते हैं इसमें से। हमने अभी जिन समाज सुधारकों का ज़िक्र किया उनमें कई जातियों गैर बराबरी के विरोधी भी थे। राममोहन राय ने जाति व्यवस्था की आलोचना करने वाले एक पुराने बौद्ध ग्रंथ का अनुवाद किया। प्रार्थना समाज भक्ति परंपरा का समर्थक था, जिसमें सभी जातियों की आध्यात्मिक समानता पर ज़ोर दिया गया। जाति उन्मूलन के लिए काम करने के लिए बंबई में 1840 में परमहंस मंडली का गठन किया गया। ये नोट कर लीजिए, जाति उन्मूलन के लिए काम करने, जाति उन्मूलन के लिए काम करने के लिए मुंबई में 1840 में परमहंस मंडली का गठन किया गया, इसको नोट करिए। इन सुधारकों और सुधार संगठनों के सदस्यों में बहुत सारी ऊँची जातियों के लोग थे। गुप्त बैठकों में सुधार भोजन, सुधारक भोजन और स्पर्श जैसे मामलों में जातीय कायदे कानूनों का उल्लंघन करते थे, जिससे अपने जीवन में भी जातीय पूर्वाग्रह और बंधनों से निजात पा सकें। कई लोग ऐसे थे जो जाति आधारित समाज व्यवस्था में होने वाले अन्याय के विरुद्ध थे। उनकी 19वीं सदी में ईसाई प्रचारक आदिवासी समुदाय और निचली जातियों के बच्चों के लिए स्कूल खोलने लगे थे। कौन? ईसाई प्रचारक ना। इस प्रकार इन बच्चों को बदलती दुनिया में अपना रास्ता ढूँढने के लिए नए साधन मिलने लगे थे। उसी समय बहुत सारे गरीब लोग शहरों में निकल रही नौकरियों की तलाश में गाँव छोड़कर भी जा रहे थे। नए कर कारखाने और नगर पालिकाओं में नई नौकरियाँ निकल रही थी। और मजदूरी की इतनी मांग पैदा, ठीक है, शहरों में नालियाँ बनाई जानी थी, सड़कें बिछाई जानी थी, नई इमारतों का निर्माण होना था, शहरों को साफ किया जाना था। इसके लिए कूलियों, खुदाई करने वाले, बोझा ढोने वाले, ईंट बनाने वाले, नालियाँ साफ करने वाले, सफाई कर्मचारियाँ, पालकी ढोने वाले, रिक्शा खींचने वालों की जरूरत थी। ये श्रम श्रम कहाँ से आया? इन कामों को संभालने के लिए गाँवों और छोटे कस्बों से गरीब शहरों की तरफ, गरीब जो थे वो शहरों की तरफ जाने लगे और मजदूरी की मांग पैदा हो रही थी। शहर जाने वाले वालों में बहुत सारे निम्न जातियों के लोग थे। कुछ लोग असम, मॉरिशस, त्रिनिदाद और इंडोनेशिया आदि स्थानों पर बागानों में काम करने चले गए। नए स्थानों पर काम का अक्सर काम अक्सर बहुत कठोर था, परंतु गरीबों और निचली जातियों के लोगों को ये गाँव में स्वर्ण जमींदारों द्वारा उनके जीवन पर दमनकारी कब्जे और दैनिक अपमान से छूट कर निकलने का एक मौका था। जो नीची जाति वाले थे वो दूसरी जगह चले गए, क्योंकि गाँव में उनके साथ अत्याचार किया जा रहा था जो ऊँची जाति के लोग थे। अब ये जूते कौन बना सकता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम लोग पढ़ लेते हैं। चमड़े का काम करने वाले को परंपरागत रूप से नीची नज़र से देखा जाता है, क्योंकि वह मृत पशुओं का चमड़ा निकालते हैं, जिन्हें गंदा व दूषित माना जाता है। पहले विश्व युद्ध के दौरान सेना के लिए जूतों की जबरदस्त मांग पैदा हो गई, परंतु चमड़े के कामों के प्रति जातीय पूर्वाग्रहों की वजह से केवल परंपरागत चमड़ा कामगार और मोची ही जूते तैयार कर सकते थे। लिहाजा वे ज़्यादा कीमत की मांग करने लगे और उन्हें काफ़ी लाभ हो गया।
ठीक है, करो भाई, कभी कभी हर किसी का दिन आता है ना। इसके अलावा दूसरी तरह की नौकरियाँ भी सामने आने लगी। उदाहरण के लिए सेना में भी लोगों की ज़रूरत बढ़ गई थी। अछूत माने जाने वाले महार समुदाय के बहुत से लोग महार रेजिमेंट में नौकरी मिल गई थी। दलित आंदोलन के नेता बी आर अंबेडकर के पिता एक सैनिक स्कूल में ही पढ़ाते थे। इसको भी नोट कर लीजिएगा। दलित आंदोलन के नेता बी आर अंबेडकर के पिता एक सैनिक स्कूल में ही पढ़ाते थे। कक्षा में जगह नहीं, इसको भी हम लोग पढ़ लेते हैं और फिर ये पिक्चर भी देखते हैं और फिर नीचे समानता और न्याय की मांग भी देखेंगे। बम्बई प्रेसिडेंसी में अठारह में भी अछूतों को सरकारी स्कूलों में घुसने नहीं दिया जाता था। जब उन्होंने इस अधिकार के लिए सख्ती से आवाज़ उठाई तो उन्हें कक्षा के बाहर बरामदे में बैठकर सबक सुनने की इजाज़त थी, ताकि वे कमरे को दूषित न कर सके जहाँ ऊँची जाति के लड़कों को पढ़ाया जाता था। ठीक है, अब ये गुजरात के दुबला समुदाय के लोग बाज़ार के लिए आम ढोकर ले जा रहे हैं। दुबला क्या है? दुबला मजदूर स्वर्ण जमींदारों के पास मजदूरी करते थे। जो स्वर्ण जमींदार थे उनके पास मजदूरी करते थे, उनके खेत संभालते थे और जमींदार के घर आँगन के तमाम छोटे मोटे काम भी कर देते थे। समानता और न्याय की मांग। 19वीं सदी के दूसरे हिस्से तक गैर ब्राह्मण जातियों के भीतर से भी लोग जातीय भेदभाव के खिलाफ आवाज़ उठाने लगे थे। उन्होंने सामाजिक समानता और न्याय की मांग करते हुए आंदोलन शुरू कर दिए थे। मध्य भारत में सनातनी आंदोलन की शुरुआत घासीदास ने की, इसको नोट कर लीजिए। मध्य भारत में सना, सतनामी, सॉरी, मध्य भारत में सतनामी आंदोलन की शुरुआत घासीदास ने की, इसको नोट कर लीजिएगा, जिन्होंने चमड़े का काम करने वालों को संगठित किया और उनकी सामाजिक स्थिति में सुधार लाने के लिए आंदोलन छेड़ दिया। ये दो लाइनें इंपॉर्टेंट हैं, इसको नोट करेंगे। पूर्वी बंगाल में हरिदास ठाकुर ने हरिदास ठाकुर के मतुआ पंथ के चंडाल काश्तकारों के बीच काम किया। हरिदास ने जाति व्यवस्था को सही ठहराने वाले ब्राह्मणवादी ग्रंथों पर सवाल उठाया, जिसे आज केरल कहा जाता है। वहाँ एजवा जाति के श्री नारायण गुरु ने अपने लोगों के बीच एकता का आदर्श रखा, ये भी नोट करिए। ठीक है, नारायण गुरु का भी क्वेश्चन आता है। उन्होंने जातिगत भिन्नता के आधार पर लोगों के बीच भेदभाव करने का विरोध किया। उनके अनुसार सारी मानवता एक ही जाति है। उनका एक महत्वपूर्ण कथन कथन था, ओरु जातु, ओरु मतम, ओरु देवम मनुष्यानु। ठीक है, मानवता की एक ही जाति, एक ही धर्म, एक ही ईश्वर। ये कथन किसने कहा था? ये कहा था श्री नारायण गुरु ने। इसको नोट कर लेंगे और ये जो महत्वपूर्ण कथन है इसको भी आप नोट करेंगे।
इन सभी पंथों की स्थापना ऐसे लोगों ने की जो गैर ब्राह्मण जातियों से थे, यानी जो ब्राह्मण नहीं थे और उनके बीच में ही काम करते थे। उन्होंने उन आदतों और तौर तरीकों को बदलने का प्रयास किया जो प्रभुत्वशाली जातियों का अपमान करने के लिए उकसाती थी। उन्होंने अधीनस्थ जातियों में स्वाभिमान का भाव पैदा करने का प्रयास किया। अब है गुलामगिरी, ये भी बहुत ही नोट करना है का है। ज्योतिराव फूले द्वारा लिखित गुलामगिरी एक बुक है, ठीक है, इसको भी आप अपना नोट करेंगे। इस चैप्टर में बहुत सारी चीज़ें नोट करने के, नोट करते जाइए साथ साथ जैसा जैसा बोला जा रहा है। निम्न जाति नेताओं में ज्योतिराव फूले सबसे प्रमुख नेताओं में से थे। 1827 में जन्मे ज्योतिराव फूले ने ईसाई प्रचारकों द्वारा खोले गए स्कूलों में शिक्षा पाई थी। बड़े होने पर उन्होंने जाति आधारित समाज में फैले अन्याय के बारे में अपने विचार व्यक्त किए। उन्होंने ब्राह्मणों के इस दावे पर खुलकर हमला बोला कि आर्य होने के कारण वे औरों से श्रेष्ठ। फूले का तर्क था कि आर्य विदेशी थे। किसका तर्क था ये भी नोट कर लिए, किसका तर्क था कि आर्य विदेशी थे? फूले का, महात्मा ज्योतिराव फूले का तर्क था कि आर्य विदेशी थे जो उपमहाद्वीप के बाहर से आए थे और उन्होंने इस मिट्टी के असली वारिसों आर्यों के आने से पहले यहाँ रह रहे मूल निवासियों को हराकर उन्हें गुलाम बना लिया था। ये जो कथन है ये ज्योतिराव फूले जी के हैं। जब आर्यों ने अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया तो वे पराजित जनता को नीच निम्न जाति वाला मानने लगे। फूलों के अनुसार ऊँची जातियों का उनकी जमीन और सत्ता पर कोई अधिकार नहीं है। ये धरती यहाँ के देसी लोगों की है, कथित निम्न जाति के लोगों की ही है। ये इनके जो विचार थे इनको आप आ, देखेंगे और कोशिश करेंगे कि इसको समझें, क्योंकि इससे क्वेश्चन बन सकता है। फूले का दावा, फूले ने दावा किया कि आर्यों के शासन से पहले यहाँ स्वर्ण युग था। तब योद्धा किसान जमीन जोतते थे, मराठा देहात पर न्याय संगत और निष्पक्ष तरीके से शासन करते थे। उन्होंने सजाव सुझाव दिया कि शूद्रों यानी कि श्रमिक जातियों और अति शूद्रों अछूत को जातीय भेदभाव खत्म करने के लिए संगठित होना चाहिए। फूले द्वारा स्थापित किए गए सत्य शोधक समाज नामक संगठन ने जातीय समानता के समर्थन में मुहिम लगाई। सत्य शोधक समाज का संगठन किसने किया? ज्योतिबा फूले ने, ये भी नोट करिए। और गुलामगिरी किसने लिखी किताब? ज्योतिबा फूले ने, ठीक है। चलिए, मैं यहाँ और तुम वहाँ, ये जो ज्योतिबा राव जी थे उन्होंने कुछ लिखा था तो उसका एक पेज हम लोगों को मिला है।
काश्तकार की चाबुक, शायद का कोई बुक होगी। फूले उच्च जाति नेताओं के उपनिवेशवाद विरोधी राष्ट्रवाद के भी आलोचक थे। उन्होंने लिखा, ब्राह्मणों ने अपने धर्म की वह तलवार छिपा ली है जिसने लोगों की संपन्नता का गला काट दिया है और अब वे देश के महान देशभक्त बने घूम रहे हैं। वे हमारे शूद्र, मुस्लिम और पारसी नौजवानों को सलाह देते हैं कि अगर हम ऊंच नीच के बारे में अपना सारा लड़ाई झगड़ा बंद कर दें, एकजुट नहीं होंगे तो हमारा देश कभी उन्नति नहीं कर पाएगा। ये एकता उन्हीं के फायदे में है, क्योंकि इसके बाद दोबारा यही स्थिति पैदा हो जाएगी, मैं यहाँ और तुम वहाँ। अब ये गुलामगिरी किताब क्यों लिखी गई थी, इसमें क्या है, इसमें छोटा सा आपको बताया गया, इसको नोट कर लीजिए आप। अठारह में ये किताब लिखी गई, ठीक है। किसने लिखी गुलामगिरी? ज्योतिबा राव फूले जी ने। अठारह में फूले ने गुलामगिरी नामक एक किताब लिखी। इससे दस, लगभग दस साल पहले ही अमेरिकी गृह युद्ध हो चुका था, ठीक है। मतलब दस साल पहले अमेरिका का युद्ध हुआ था, गृह युद्ध। इसके फलस्वरूप अमेरिका में दास प्रथा खत्म कर दी गई थी। जब गृह युद्ध हुआ तो जो दास प्रथा थी वो खत्म हो गई थी। फूले ने अपनी उन सभी पुस्तक उन सभी अमेरिकियों को समर्पित की जिन्होंने गुलामों को मुक्ति दिलाने के लिए संघर्ष किया। इस तरह उन्होंने भारत की निम्न जातियों और अमेरिका के काले गुलामों की दुर्दशा एक दूसरे से जोड़ दिया था। यानी कि इंडिया भी काले, इंडियन में भी लोग काले थे और वहाँ भी जो अमेरिक, अफ्रीकन वगैरह थे अमेरिका में वो भी काले थे, तो दोनों की दुर्दशा एक जैसी हो रही थी। तो इसने, इन्होंने कनेक्ट कर लिया उस गुलामगिरी में, वो दोनों को जोड़ के उन्होंने बताया है। जैसा कि उदाहरण से पता चलता है कि फूले ने जाति व्यवस्था की अपनी आलोचना को सभी प्रकार की गैर बराबरी से जोड़ दिया था। वह उच्च जाति महिलाओं की दुर्दशा, मजदूरों की मुसीबतों और निम्न जातियों के अपमानपूर्ण हालात के बारे में गहरे तौर पर चिंतित थे। जाति सुधार का ये आंदोलन बीसवीं सदी में पश्चिमी भारत में, पश्चिमी भारत में डॉक्टर बी आर अंबेडकर और दक्षिणी में ई वी रामास्वामी नायर जैसे महान दलित नेताओं के नेतृत्व में चलता रहा। ये भी नोट कर लेंगे आप लोग। हम भी इंसान हैं। 1927 में अंबेडकर ने कहा, अब हम सिर्फ ये साबित करने के लिए तालाब पर जाना चाहते हैं कि औरों की तरह हम भी इंसान हैं। हिंदू समाज के दो प्रमुख सिद्धांत, समानता और जातिवाद की समाप्ति पर पुनर्गठन किया जाना चाहिए।
मंदिर कौन जा सकता है? अब ये हमारे फिर से नोट करना है, इस बार बार कह रहे हैं, इस चैप्टर में बहुत सारी चीज़ें नोट करने की हैं। अंबेडकर एक महार परिवार में पैदा हुए थे। बचपन में उन्होंने इस बात को बहुत नज़दीक से देखा था कि रोज़ाना की ज़िंदगी में जातीय भेदभाव और पूर्वाग्रह क्या होता है। स्कूल में उन्हें कक्षा के बाहर ज़मीन पर बैठना पड़ता था। उन्हें स्वर्ण बच्चों द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले नलकों से पानी पीने की इजाज़त नहीं थी। स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्हें उच्च अध्ययन के लिए अमेरिका जाने हेतु फेलोशिप मिल गई थी। 1919 में जब भारत लौटने पर उन्होंने समकालीन समाज में उच्च जातीय सत्ता संरचना पर काफ़ी लिखा। सन 1927 में अंबेडकर ने मंदिर प्रवेश आंदोलन शुरू किया, इसको नोट कर लीजिए। सन 1927 में अंबेडकर ने मंदिर प्रवेश आंदोलन शुरू किया, जिसमें महार जाति के लोगों ने बड़ी संख्या में हिस्सा लिया। ब्राह्मण पुजारी इस बात पर बहुत आग बबूला हुए कि दलित में मंदिर के जलाशय का पानी इस्तेमाल कर रहे हैं। इसको नोट करते जाइए। 1927 से 1935 के बीच में अंबेडकर ने मंदिरों में प्रवेश के लिए ऐसे तीन आंदोलन चलाए। वह पूरे देश को दिखाना चाहते थे कि समाज में जातीय पूर्वाग्रहों की जकड़ कितनी मज़बूत है। तो 1927 में इन्होंने आंदोलन चलाया था, गैर ब्राह्मण आंदोलन। ये जो पिक्चर देख रहे हैं ये कौन है? ई वी रामास्वामी नायर, जिसको हम लोग पेरियार भी बोलते हैं। पेरियार, इनका नाम क्या है? पेरियार, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद इधर पिंक वाले पे आएँगे। बीसवीं सदी के आरंभ में गैर ब्राह्मण आंदोलन शुरू हुआ। ये प्रयास उन गैर ब्राह्मण जातियों का था उन्हें जिन्हें शिक्षा, धन और प्रभाव हासिल हो चुका था। उनका तर्क था कि ब्राह्मण तो उत्तर से आए हैं, इन आर्य आक्रमणकारियों के वंशज हैं, जिन्होंने यहाँ के मूल निवासी देशी द्रविड़ नस्लों को हराकर दक्षिणी भूभाग पर विजय हासिल की। उन्होंने सत्ता पर ब्राह्मणवादी दावे को भी चुनौती दी। पेरियार के नाम से प्रसिद्ध, चलिए आ गया यहाँ पे, पेरियार के नाम से प्रसिद्ध ई वी रामास्वामी नायर एक मध्यम वर्गीय परिवार में पले बढ़े। अपने प्रारंभिक जीवन में वे संन्यासी थे। उन्होंने संस्कृत शास्त्रों का गंभीरता से अध्ययन किया था। बाद में वे कांग्रेस के सदस्य बने, परंतु जब उन्होंने राष्ट्रवादी द्वारा आयोजित की गई एक दावत में देखा कि वहां बैठने के लिए जातियों के हिसाब से अलग अलग इंतजाम किया है, तो उन्होंने हताश होकर पार्टी छोड़ दी। इस दावत में निम्न जाति और उच्च जातियों के लिए अलग अलग बैठने का इंतजाम किया गया था। पेरियार को समझ में आ गया था कि अछूतों को अपने स्वाभिमान के लिए खुद ही लड़ना होगा, तो फिर इनवाइट क्यों किए भाई?
देखिए, उनको कांग्रेस में जोड़ लिए और जोड़ने के बाद में पार्टी में अलग अलग बैठा रहे हैं। इसी बात को ध्यान में रखते हुए उन्होंने स्वाभिमान आंदोलन शुरू किया। स्वाभिमान आंदोलन शुरू किया। ध्यान रखिएगा, स्वाभिमान आंदोलन क्यों शुरू किया था? ये पूरा जो कॉन्टेक्ट है इसमें दे रखा है, क्यों शुरू किया था? क्यों शुरू किया था? जब उनको अलग अलग बैठाया गया ना उनको दावत पर, ठीक है, तब उन्होंने स्वाभिमान आंदोलन शुरू किया। ये क्वेश्चन आया नहीं पर हो सकता है रजिस्ट्रेशन असर्शन में आज रीजन में आ जाए क्वेश्चन। उनका कहना था कि मूल तमिल और द्रविड़ संस्कृति के असली वाहक अछूत ही हैं, जिन्हें ब्राह्मणों ने अपने अधीन कर लिया है। उनका मानना था कि सभी धार्मिक नेता और मुखिया सामाजिक विभाजनों और असमानता को ईश्वर प्रदत्त मानते हैं, इसलिए सामाजिक समानता के लिए सभी धर्मों से अछूतों को खुद मुक्ति पानी होगी। पेरियार हिंदू वेद पुराणों के कट्टर आलोचक थे, इसको भी नोट करिए। खासतौर से मनु द्वारा रचित संहिता, भगवद गीता और रामायण के वे कटु आलोचक थे, ये पूरा नोट करिए। उनका कहना था कि ब्राह्मणों ने निचली जातियों पर अपनी सत्ता तथा महिलाओं पर पुरुषों का प्रभुत्व स्थापित करने के लिए इन पुस्तकों का सहारा लिया है। ये दलीलें लोगों को सहज रास नहीं आई। निम्न जाति नेताओं के भाषणों, विचारपूर्ण लेखन और आंदोलनों से उच्च जातीय राष्ट्रवादी नेताओं के बीच कुछ आत्ममंथन और आत्म आलोचना की प्रक्रिया शुरू हुई, परंतु रूढ़िवादी हिंदू समाज ने भी उत्तर में सनातन धर्म सभाओं तथा भारत में महामंडल और बंगाल में ब्राह्मण सभा जैसे संगठनों के ज़रिए इन रुझानों का सख्ती से विरोध किया। इन संगठनों का मकसद यही था कि हिंदू धर्म में जाति ऊंच नीच को जो महत्व दिया जाता है उस पर कोई आँच ना है। वे साबित करना चाहते थे इस बात को धार्मिक ग्रंथों में भी मान्यता मिली हुई है। औपनिवेशिक काल के बाद भी जाति के सवाल पर बहस और संघर्ष चलते रहे और ये आज भी जारी है। अब इसको हम लोग थोड़ा सा पढ़ेंगे क्योंकि हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ब्रह्म समाज फिर से पढ़ लेते हैं। ब्रह्म समाज की स्थापना 1830 में की गई थी। यह संस्था सभी प्रकार की मूर्ति पूजा और बलि के विरुद्ध थी, ठीक है, इसको भी नोट कर लेंगे। और इसके अनुयायी उपनिषदों में विश्वास रखते थे, जिनके सदस्यों को अन्य धार्मिक प्रथाओं और परंपराओं की आलोचना करने का अधिकार नहीं था, ठीक है। ये जो था विश्वासी थे लेकिन दूसरों की बुराई नहीं करते थे। ब्रह्म समाज के विभिन्न धर्मों के आदर्शों, खासतौर से हिंदू और ईसाई धर्म के विचारों की आलोचना व्याख्या करते हुए उनके नकारात्मक और सकारात्मक पहलू पर भी प्रकाश डाला। अब है डेरोजियो एवं यंग बंगाल। डेरोजियो कौन थे?
ये जो पिक्चर दिखाई दे रहा है आपको, ये हेनरी डेरोजियो। 1820 के दशक में Henry Louis Vivian Derozio Hindu college Calcutta में अध्यापक थे। उन्होंने अपने शिक्षार्थियों को आमूल परिवर्तन कार्य विचारों से अवगत करवाया और तमाम तरह की सत्ता पर सवाल खड़ा करने के लिए प्रोत्साहित किया। उनके द्वारा शुरू गई यंग बंगाल मूवमेंट्स में उनके विद्यार्थियों ने परंपरा और रीति रिवाजों पर उंगली उठाई, महिलाओं के लिए शिक्षा की मांग की और सोच व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए अभियान चलाया। यंग बंगाल मूवमेंट किसके द्वारा स्टार्ट हुई? डेरोजियो के द्वारा, ठीक है। अब आते हैं हम स्वामी विवेकानंद, रामकिशन मिश, रामकृष्ण मिशन, ठीक है, इसको ही पढ़ेंगे, इसमें से भी क्वेश्चन आ सकता है। फिर प्रार्थना सम, जो समाज है, इससे भी क्वेश्चन बना है, मतलब ये पूरा चैप्टर इंपॉर्टेंट है। रामकृष्ण मिशन का नाम स्वामी विवेकानंद के गुरु रामकृष्ण परमहंस के नाम पर रखा गया। रामकृष्ण मिशन का नाम स्वामी विवेकानंद के गुरु रामकृष्ण परमहंस के नाम पर रखा गया। ये मिशन समाज सेवा और निस्वार्थ श्रम के जरिए मुक्ति के लक्ष्य पर जोर देता था। स्वामी विवेकानंद अठारह से 1902 तक, जिनका मूल नाम नरेंद्र दत्त था, मतलब स्वामी विवेकानंद का नाम क्या था? नरेंद्र दत्त। उन्होंने श्री रामकृष्ण की सरल शिक्षाओं को अपने प्रतिभाशाली संतुलन आधुनिक विचारधारा से जोड़कर संपूर्ण विश्व में प्रसारित किया। उन्नीस सौ तिरानवे में शिकागो में विश्व धर्म संसद में उन्हें सुनने के बाद न्यूयॉर्क हेराल्ड ने विवरण दिया, ऐसे विद्वान राष्ट्र में धर्म प्रचारकों को भेजना कितना मूर्खतापूर्ण है। वास्तव में स्वामी विवेकानंद आधुनिक समय के पहले भारतीय थे जिन्होंने विश्वव्यापी स्तर पर वेदांत दर्शन के आध्यात्मिक गौरव का को पुनर्स्थापित किया। लेकिन उनका उद्देश्य केवल धर्म की व्याख्या करना नहीं था, अपने देशवासियों की निर्धनता और दुर्दशा से भी उन्हें अतिशय दुख हुआ। उनका यह दृढ़ विश्वास था कि कोई सुधार तभी सफल हो सकता है जब सन जन समूह की दशा उन्नत हो। अतः भारत के लोगों को उन्होंने रसोई घर के धर्म से संकीर्ण चार दीवारी से बाहर निकलने में राष्ट्र की सेवा में एकजुट होने का आह्वान किया। इस आह्वान द्वारा भारतीय राष्ट्रवाद की प्रारंभिक व्यवस्था में उन्होंने असाधारण योगदान दिया, किंतु राष्ट्रवाद के बारे में उनका भाव संकीर्ण नहीं था। उन्हें ये विश्वास था कि मानव जाति को जिन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है वह तभी काबू पाया जा सकता है जब विश्व के सभी राष्ट्र एक धरा समान धरातल पर एक साथ आए। अतः एक सामान्य आध्यात्मिक विरासत के आधार पर उन्होंने युवाओं को एक होने का उपदेश दिया। इस उद्बोधन में वह वास्तव में नई विचारधारा के प्रतीक और भविष्य के लिए एक महान शक्ति का स्रोत बन गए। प्रार्थना समाज, इसको भी नोट करना है हमको।
अठारह में बम्बई में स्थापित प्रार्थना समाज ने जाति बंधनों को खत्म करने और बाल विवाह के उन्मूलन उन्मूलन के लिए प्रयास किया। प्रार्थना समाज ने महिलाओं की शिक्षा को प्रोत्साहित किया और विधवा विवाह पर लगी पाबंदी के खिलाफ आवाज़ उठाई। उसकी धार्मिक बैठकों में हिंदू, बौद्ध, ईसाई ग्रंथों पर विचार विमर्श किया जाता था। वेद समाज वेद समाज भी देख लेंगे आप लोग। और इसमें से देखिए जो क्वेश्चंस आते हैं ना तो ये आता है इनमें से कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन सही नहीं है, इस तरह के क्वेश्चन भी आते हैं तो अच्छे से उसको देखना है। वेद समाज मद्रास, चेन्नई, ठीक है, में अठारह में वेद समाज की स्थापना हुई। वेद समाज की स्थापना कहाँ हुई बच्चों? चेन्नई में हुई। प्रार्थना समाज की स्थापना कहाँ हुई? मुंबई में हुई। वेद समाज ब्रह्मो समाज से प्रेरित था। वेद समाज किससे प्रेरित था? ब्रह्मो समाज से प्रेरित था, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, वेद समाज ब्रह्मो समाज से प्रेरित था। वेद समाज ने जातीय भेदभाव को समाप्त करने और विधवा विवाह तथा महिला शिक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए काम किया। इसके सदस्य एक ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास रखते थे। इसके सदस्य एक एक ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास रखते थे, ये भी नोट करिएगा। उन्होंने रूढ़िवादी हिंदुत्व के अंधविश्वास और अनुष्ठानों की सख्त निंदा की, ये भी नोट। अब है अलीगढ़ आंदोलन। सैयद अहम सैयद अहमद खां द्वारा 1875 में अलीगढ़ में खोले गए मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज को ही बाद में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के नाम से जाना गया। यहाँ मुसलमानों को पश्चिमी विज्ञान के साथ साथ विभिन्न विषयों की आधुनिक शिक्षा दी जाती थी। अली अलीगढ़ आंदोलन का शैक्षिक सुधारों में गहरा प्रभाव रहा। अब है हमारी सिंह सभा, ये भी हम लोग देखेंगे। सिखों के सुधारवादी संगठन के रूप में सिंह सभाओं की स्थापना अठारह में अमृतसर से शुरू हुई, इसको भी नोट करेंगे। बाद में अठारह उन्यासी में लाहौर में भी सिंह सभा का गठन किया गया, ये दोनों नोट करना है आपको। इन सभाओं में सिख धर्म में अंधविश्वासों, जातीय भेदभावों और ऐसे आचरण जिससे कि गैर सिख समझती थी से मुक्त कराने का प्रयास किया। उन्होंने सिखों की शिक्षा के लिए प्रोत्साहित किया, जिसमें अक्सर आधुनिक ज्ञान के साथ साथ सिख धर्म के सिद्धांत को भी पढ़ाया जाता था। यानी कि जितने भी जो लोग थे वो आधुनिक शिक्षा पे भी जोर दे रहे थे और अपने धर्म पे भी जोर दे रहे थे। अब यह है दूसरी जगह हो रहा है काले गुलाम और गोरे बागान मालिक, इसको आप लोग पढ़ लेंगे। और ये अफ्रीका अमेरिका के बारे में लिखा हुआ है यहाँ पे, इसको देख लेंगे। हमारा जो था वहाँ तक हम लोगों ने फिनिश कर लिया है। और ये चैप्टर थोड़ा सा लेंदी था क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें थी जो एग्ज़ाम में आती हैं, ध्यान से देख लीजिएगा। कोई अगर बोलते टाइम वर्ड्स इधर उधर हो गए होंगे तो I am so sorry, आज मेरी पेंसिल नहीं थी, लेकिन जहाँ जहाँ आपको बोला गया उसको नोट डाउन करिए तो उसको करिएगा। फिर मिलेंगे, तो बस दो या तीन चैप्टर हमारे बाकी हैं, फिर जल्दी से हम लोग या पॉलिटी या ज्योग्राफी स्टार्ट कर देंगे। तब तक के लिए bye bye, take care, good night, फिर मिलेंगे कल।